पिछले वीडियो में हमने कार्बन की खूबियों के बारे में पढ़ा था। क्या आप बता सकते हैं कि कार्बन इतने सारे एलिमेंट्स के साथ इतने सारे bonds कैसे बना सकता है? इसे जानने के लिए आइए पहले नजर डालते हैं कार्बन के एटॉमिक स्ट्रक्चर पर। क्या ये एटम कुछ इस तरह दिखता है? हाँ, कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है टू फोर, जिसका मतलब है स्टेबल स्टेट पाने के लिए या तो वो चार इलेक्ट्रॉन्स दे सकता है या ले सकता है। हालांकि ये उतना आसान नहीं है जितना लगता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन्स देने का मतलब होगा कि एटम के पास अब सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं, पर प्रोटॉन्स की संख्या अब भी वही रहती है, है ना? जिसका मतलब है एटम पॉजिटिव चार्ज प्राप्त कर लेगा और तब भी अनस्टेबल ही रहेगा। उसी तरह चार इलेक्ट्रॉन्स लेने से भी यही स्थिति होगी जिसमें कार्बन एटम नेगेटिवली चार्ज्ड हो जाएगा। इसीलिए दोनों ही स्थितियों में कार्बन एटम अनस्टेबल हो जाएगा। तो जो विकल्प कार्बन अपनाता है वो है इलेक्ट्रॉन्स को बांटना। कार्बन में बांटने की प्रक्रिया चार इलेक्ट्रॉन्स तक हो सकती है, जिसका मतलब है कि कार्बन अपने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स किसी भी दूसरे एटम के साथ बांट सकता है। हमें पता है कि ऐसे इलेक्ट्रॉन्स बांटने की प्रक्रिया एक खास तरह का बॉन्ड बनाती है, जिसे covalent bond कहते हैं। तो कार्बन केमिस्ट्री समझने के लिए हमें पहले covalent bonds को समझना होगा। वैसे हम covalent bond को कैसे परिभाषित कर सकते हैं? आसान शब्दों में ये वो बॉन्ड है जो एटम्स के बीच में इलेक्ट्रॉन्स बांटने से बनता है। अब अगला सवाल जो हमारे दिमाग में आता है वो है covalent bond बनाने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स बांटने की जरूरत होती है? क्या वो एक इलेक्ट्रॉन है या एक जोड़ा या जोड़े से भी ज्यादा? क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं? इस जवाब में हम आपकी मदद करते हैं। जब हम कहते हैं बांटना, उसका मतलब है कि बॉन्ड बनाने में दोनों एटम्स को योगदान देना होगा, है ना? ये संकेत देता है कि हर एटम कम से कम एक इलेक्ट्रॉन अपने वैलेंस शेल से देगा। क्या ये हमें बताता है कि covalent bond में कम से कम इलेक्ट्रॉन्स का एक पेयर शामिल होगा? हाँ, एक covalent bond को जरूरत होती है कम से कम दो इलेक्ट्रॉन्स की या इलेक्ट्रॉन्स के एक पेयर की। ऐसा covalent bond जहां एटम्स के बीच में इलेक्ट्रॉन्स का एक पेयर बांटा जाता है, उसे सिंगल covalent bond कहते हैं। उसे दो एटम्स के बीच में एक रेखा खींचकर दर्शाया जाता है।
इस प्रकार को समझाने वाला एक आसान उदाहरण क्लोरीन मॉलिक्यूल की बनावट है। आपको क्या लगता है कि यह मॉलिक्यूल कैसे बना होगा? हमें पता है कि क्लोरीन के सबसे बाहरी शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसका मतलब है उसे सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है ऑक्टेट पूरा करने के लिए। अब यहाँ एक और क्लोरीन एटम है जिसके सबसे बाहरी शेल में फिर से सात इलेक्ट्रॉन्स हैं। दोनों को एक इलेक्ट्रॉन चाहिए और इसीलिए हम देखते हैं दो क्लोरीन एटम्स आपस में एक इलेक्ट्रॉन पेयर बांटकर एक बॉन्ड बना लेते हैं। अब अगर हम इस ऑर्बिट को अलग-अलग देखते हैं तो उसके पास हैं एट इलेक्ट्रॉन्स और इस ऑर्बिट के पास भी एट इलेक्ट्रॉन्स। क्लोरीन मॉलिक्यूल के लिए स्टेबिलिटी हासिल हो गई। ये उदाहरण था एक सिंगल covalent bond का। तो क्या सारे एटम्स इलेक्ट्रॉन्स का एक पेयर बांटकर covalent bonds बनाते हैं? थोड़ी देर सोचिए। हमें पता है कि ऑक्सीजन डायएटॉमिक अवस्था में होता है, जिसका मतलब है एक ऑक्सीजन एटम दूसरे ऑक्सीजन एटम के साथ बॉन्ड बनाता है एक स्टेबल मॉलिक्यूल बनाने के लिए। क्या आपको पता है इस बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स बांटे जाते हैं? आपने क्या गौर किया? इसमें चार इलेक्ट्रॉन्स बांटे गए हैं, जिसका मतलब है कि ऑक्सीजन के दोनों एटम्स प्रत्येक दो इलेक्ट्रॉन्स का योगदान देते हैं, यानी कि बॉन्ड बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन्स के दो पेयर देते हैं। तो क्या ये covalent bond का उदाहरण नहीं है? दरअसल ये है, पर covalent bond के पास बांटने के लिए इलेक्ट्रॉन्स का एक पेयर होता है, है ना? मत भूलिए, covalent bond बनाने के लिए ये कम से कम एक पेयर की जरूरत होती है, जिसका मतलब है कि ये मामला भी covalent bond का एक उदाहरण है। इस तरह का covalent bond जिसमें बांटने के लिए इलेक्ट्रॉन्स के दो पेयर शामिल हैं, इसे कहते हैं डबल covalent bond. इसे दो एटम्स के बीच में खींची गई दो रेखाओं से दर्शाया जाता है, बिल्कुल इसकी तरह जैसा कि ऑक्सीजन के इस मामले में देख सकते हैं। अब उसी तरह से क्या आप मुझे एक उदाहरण दे सकते हैं जहाँ एटम्स के बीच इलेक्ट्रॉन्स के दो पेयर से ज्यादा बांटे जाते हैं? जरा रुकिए, क्या हम कहना चाह रहे हैं कि एटम्स के बीच में ट्रिपल covalent bond भी मौजूद हो सकता है? बिल्कुल, और इसे पढ़ने के लिए सबसे अच्छा उदाहरण नाइट्रोजन का मामला है। हमें हमेशा नाइट्रोजन मॉलिक्यूल इस तरह से लिखा हुआ मिलता है। कहने की जरूरत नहीं है कि दो नाइट्रोजन एटम्स एक ट्रिपल covalent bond बांटते हैं, जिसका मतलब है इलेक्ट्रॉन्स के तीन पेयर या सीधे छह इलेक्ट्रॉन्स बांटे जाते हैं एटम्स के बीच में। ये दोनों एटम्स को स्टेबल स्टेट पाने में मदद करता है।
अब एक बात बताइए, कार्बन किस तरह के covalent bond को प्राथमिकता देता है? क्या वो चुनता है एक सिंगल या एक डबल या एक ट्रिपल covalent bond को? कमाल की बात है, कार्बन की खासियत यह है कि वो अलग-अलग एलिमेंट्स के साथ ये सारे तरह के covalent bonds बना लेता है। हाँ, वो दूसरे एलिमेंट्स के एटम्स के साथ इनमें से किसी भी तरह का covalent bond बना सकता है, या यहां तक कि बाकी कार्बन एटम्स के साथ भी। अगले वीडियो में चलिए हम देखेंगे कि आखिर कार्बन bonds कैसे बनाता है।